हेलो दोस्तों, आज का जो अमीरात NBD cricket club versus DC Starlet के बीच में जो मैच होने वाला है, आईसीसी अकेडमी का ये आज का सेकंड मैच जो रहने वाला है उसके बारे में दोस्तों हम यहाँ पे रिव्यू करने वाले हैं। दोस्तों इस मैच के ए टू जेड प्लेयर्स का रिकॉर्ड आपको यहाँ पे कवर करवाने वाला हूँ। साथ में दोस्तों अगर रिसेंटली परफॉर्मेंस की बात करें तो वो भी आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। दोस्तों इस मैच के अंदर कुछ न्यू प्लेयर्स आपको देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों रिसेंटली अगर डी सी स्टारलेट का अगर रिकॉर्ड देखें इतना अच्छा रिकॉर्ड इनका नहीं रहा है दोस्तों, हो सकता है इस मैच के अंदर आपको कुछ बदलाव भी देखने को मिल सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर कोई भी अपडेट रही या फिर कोई भी न्यू प्लेयर आया उसका रिकॉर्ड मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट करवा दूंगा। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों ये आईसीसी एकेडमी दुबई के अंदर ये मैच रहने वाला है। लास्ट दस मैच का रिकॉर्ड अगर देखें तो पहले बैटिंग करने वाली टीम का एवरेज स्कोर एक सौ इकहत्तर रन रहा है, वहीं पर चेज करने वाली टीम का एक सौ सैंतालीस रन रहा है। पहले बैटिंग करने वाली टीम ने दोस्तों तो सात मैच विन किए, चेज करने वाली टीम ने सात तीन मैच विन किए हुए हैं। हेड टू हेड दोस्तों इन दोनों टीमों के बीच में अभी तक हेड टू हेड के मैचेज नहीं हुए हैं। अगर मुझे मिला तो मैं आपको दोस्तों टेलीग्राम के ऊपर अपडेट करवा दूंगा। यहाँ पे दोस्तों अगर दोनों टीमों का अगर कंपेयर करें तो दोस्तों यहाँ पे ई सी एस जो एन बी डी क्रिकेट क्लब रहने वाला दोस्तों स्ट्रॉन्ग स्क्वाड रहने वाली है, क्योंकि डी सी एस स्टारलेट के अंदर जो प्लेयर्स रहे हैं दोस्तों वो अंडर नाइनटीन के प्लेयर हैं और इतनी अच्छी परफॉर्मेंस भी उनकी रिसेंटली नहीं रही है। लो स्कोरिंग मैच रहने वाला दोस्तों। अगर डीसीएस स्टारलेट अगर पहले बैटिंग करती है तो आपको हंड्रेड के आसपास ऑल आउट होती हुई इस मैच के अंदर मिलने वाली है। एनबीडी क्रिकेट क्लब का ऑल टाइम रिकॉर्ड देखें, बाईस मैच खेले हैं, दस मैच विन किए हैं, बारह मैच हार चुके हैं। लास्ट पाँच में से चार मैच इन्होंने विन किए हुए हैं। दोस्तों अगर रिसेंटली अगर पहले बैटिंग करते हैं तो अच्छा स्कोर आपको देखने को मिल सकता है एनबीडी क्रिकेट क्लब की तरफ से। अनुज ठाकुर दोस्तों इस मैच के अंदर चलने की इनकी पूरी पूरी संभावना रहने वाली है। ओपनिंग करेंगे इस लास्ट मैच के अंदर एक रन बना के जल्दी आउट है हो गए थे। उसके अलावा दोस्तों लास्ट चार इनिंग्स के अंदर दो फिफ्टी इन्होंने लगाई हुई है। मोहम्मद साहिर दोस्तों ये भी लास्ट मैच के अंदर जल्दी आउट हो गए थे, एक रन बनाया था। दोस्तों इस मैच के अंदर ये भी चल सकते हैं क्योंकि ये ओपनिंग करने वाले और सामने वीक स्क्वाड रहने वाली है। दोस्तों इस मैच के अंदर इनकी पूरी पूरी संभावना रहने वाली है। उनचास मैच के अंदर सोलह सौ तिरसठ रन बना चुके हैं, तेरह फिफ्टी और एक सेंचुरी इनके नाम रही है। उनचालीस की एवरेज और डेढ़ सौ की स्ट्राइक रेट इनकी रहती है। दोस्तों एच अहमद खान दोस्तों ये अच्छे ऑप्शन रहने वाले। लास्ट मैच के अंदर भी इन्होंने फिफ्टी लगाई थी, लास्ट मैच के अंदर भी मैंने इनके बारे में बताया था और तकरीबन तीस परसेंट लोगों ने लास्ट मैच के अंदर इनको पिक किया हुआ था। एक सौ सैंतालीस मैच के अंदर तकरीबन उनचास सौ रन पचपन विकेट इनके नाम रहे। बॉलिंग तो ये नहीं करते हैं लेकिन दोस्तों बैटिंग इनकी एवरेज रोज जाती है, वो बयालीस की एवरेज इनकी रही है। लास्ट अगर छः इनिंग्स का रिकॉर्ड देखें तो दोस्तों दो फिफ्टी और एक सेंचुरी इनके नाम रही है। चारुका रमीन दोस्तों ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों दोनों रिसेंटली कर रहे हैं। लास्ट मैच के अंदर भी विकेट इन्होंने निकाले थे। सैंतीस मैच के अंदर नौ सौ चालीस रन तेईस विकेट इनके नाम रहे। दोस्तों लास्ट मैच के अंदर पूरे चार ओवर किए थे। हो सकता है इस मैच के अंदर भी इनकी अच्छी खासी परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल सकती है। लाहिरू मालवत्ता दोस्तों लास्ट मैच के अंदर चौंसठ रन की पारी खेली थी। चौदह मैच के अंदर तीन सौ सात रन दो विकेट इनके नाम रहे। बॉलिंग ये नहीं करने वाले। मुजामल चरण दोस्तों ये आपको एक आधा ओवर आपको करके दे सकते हैं। बाकी ये पूरे चार ओवर दोस्तों रिसेंटली लास्ट पाँच छः इनिंग्स के अंदर इन्होंने पूरे चार ओवर नहीं किए हैं। पचहत्तर मैच के अंदर पंद्रह सौ अठावन रन बावन विकेट इनके नाम रहे हैं।
लास्ट मैच के अंदर शाहजहाँ को खिलाया गया था, लेकिन इनकी बैटिंग नहीं आई थी। 145 मैच के अंदर तैंतीस सौ छिहत्तर रन इनके नाम रहे 120 विकेट भी इनके नाम रहे दोस्तों, लेकिन लास्ट दोनों मैच के अंदर इन्होंने बॉलिंग नहीं की, बैटिंग भी नहीं आई है और बॉलिंग भी इन्होंने नहीं की है। अनुराधा एकान के दोस्तों जी कभी कभी ओपनिंग भी कर लेते हैं। छत्तीस मैच के अंदर सात सौ तीन रन, ग्यारह विकेट इनके नाम रहे। Mohammad Ismail wicket taker bowler रहेंगे दोस्तों इस मैच के अंदर। अगर डी सी स्टारलेट अगर पहले बैटिंग करते हैं तो इनको विकेट मिलने के पूरे पूरे चांस इस मैच के अंदर रहने वाले हैं। छत्तीस मैच के अंदर पाँच सौ बाईस रन, सैंतीस विकेट निकाल चुके हैं। मोहम्मद यासिर को लास्ट मैच के अंदर एक विकेट मिला था। अखलाक है दोस्तों तो ये इनके विकेट टेकर बॉलर रहेंगे, हर मैच के अंदर विकेट निकाले। लास्ट आठ इनिंग्स के अंदर उन्नीस विकेट निकाल चुके हैं, बहुत अच्छी ऑप्शन रहने वाली है। ग्रैंड लीग टीम के अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इनको ट्राई कर सकते हैं अगर डी सी स्टारलेट पहले बैटिंग करती है तो। यहाँ पे दोस्तों कुछ एक्स्ट्रा प्लेयर्स की बात करें तो वो रहने वाले हैं अलोमिन सैनू, अगर ये खेलते हैं तो आप इनको जरूर ट्राई कीजिएगा, पूरे चार ओवर करने वाले हैं। असद अली की बात करें पंद्रह मैच के अंदर तीन सौ सतहत्तर रन, उन्नीस विकेट इनके नाम रहे। रिसेंटली ये भी अच्छी ऑप्शन रहने वाली है, ये भी पूरे चार ओवर करते हैं। संतोष पिलाई दोस्तों अगर ये खेलेंगे तो ये भी पूरे चार ओवर करने वाले हैं, अगर खेलते हैं तो आप इनको रख सकते हैं। बाकी दोस्तों डी सी स्टारलेट थोड़ा सा वीक स्क्वाड रहा है, अंडर नाइनटीन के प्लेयर रहने वाले दोस्तों। लास्ट अगर बत्तीस मैचेज का रिकॉर्ड देखें तो बारह मैच इन्होंने विन किए हैं और बीस मैच हार चुके हैं, लास्ट पाँचों मैचेज हार चुके हैं। दोस्तों अगर इनका रिकॉर्ड देखें तो जो इनके की प्लेयर्स रहे थे वो इस सीरीज़ के अंदर है ही नहीं, तो उनके अलावा दोस्तों अभी रिसेंटली ये आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं। जयदित्या मलिक को रिसेंटली ओपनिंग करवाई गई थी उन्नीस मैच के अंदर दोस्तों तो तियालीस रन तेरह विकेट इनके नाम रहे। साथ में दोस्तों ये बॉलिंग भी कर लेते हैं। कैस फारूक थोड़ा सा अच्छा ऑप्शन रह सकते हैं अगर बॉलिंग भी करते हैं तो। उन्नीस मैच के अंदर तीन सौ छियानवे रन बाईस विकेट इनके नाम रहे हैं। यही एक प्लेयर रह सकता है दोस्तों जो इसके ऊपर आप थोड़ा बहुत इन्वेस्ट कर सकते हैं। वंश कुमार पाँच मैच खेल चुके हैं, आठ रन। अक्षत राय की बात करें दोस्तों इस सीरीज के अंदर छः मैच खेले हैं, छियासठ रन बना पाए हैं। और दोस्तों पैंतीस ओवर के मैचेस के अंदर सत्रह मैच के अंदर पाँच सौ पैंतीस रन इनके नाम रहे। पैंतीस ओवर के मैचेस के अंदर सारे के सारे मैच जो रहे हैं अंडर सेवनटीन के अंदर खेले हुए हैं। अंगद नेहरू दोस्तों ये थोड़ा सा अच्छा ऑप्शन बन सकता है, ये बॉलिंग भी आपको करके देने वाला है। साथ में दोस्तों ये नंबर पाँच के ऊपर बैटिंग भी कर लेते हैं। मोहम्मद नाफिस तैंतीस मैच के अंदर नौ सौ पचानवे रन छब्बीस विकेट इनके नाम रहे हैं। सेकंड लास्ट मैच जो रहा था जो ड्रीम इलेवन के अंदर, उस मैच के अंदर इन्होंने दो विकेट निकाले थे। नामिका बंतोला की बात करें दोस्तों यहाँ पे बीस मैच के अंदर तीन सौ पाँच रन चौदह wicket. Ibrahim Vijdani second last match के अंदर तीन विकेट निकाल गए थे। लास्ट मैच के अंदर अच्छी खासी मार इनको पड़ी थी। मैथ्यू गोर्गी की बात करें सैंतीस मैच के अंदर आठ सौ पचासी रन, चार सौ पचासी रन छत्तीस विकेट। युग शर्मा सोलह मैच के अंदर एक सौ चौवन रन बारह विकेट। निर्वाण शेट्टी अट्ठाईस मैच के अंदर सत्ताईस विकेट इनके नाम रही है। एक्स्ट्रा प्लेयर्स की बात करें दोस्तों अगर इनमें से रामित सादात अगर खेलते तो आप इनको पिक कर लीजिएगा। साद अब्दुल्ला भी अच्छी ऑप्शन रहने वाली है। वैभव वैसवानी भी अच्छी ऑप्शन यहाँ पे रहने वाली है अगर खेलते हैं तो। बाकी दोस्तों इनके पास इतने अच्छे प्लेयर नहीं रहे हैं। अगर दोस्तों हो सकता है कुछ प्लेयर आपको न्यू भी खेलते हुए दिख सकते हैं, अगर खेलते हैं तो उनका रिकॉर्ड मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट करवा दूंगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे विकेट कीपिंग ऑप्शन के लिए मोहम्मद साहिर बिल्कुल परफेक्ट ऑप्शन रहने वाली है क्योंकि ओपनिंग करने वाले हैं। रिसेंटली लास्ट मैच के अंदर भी अच्छी फॉर्म इनकी रही थी। सेकंड लास्ट लास्ट मैच जो रहा था उसके अंदर जल्दी आउट हो गए थे। सेकंड लास्ट मैच के अंदर अच्छी पारी इन्होंने खेली थी। अगर दोस्तों ई सी एस अगर पहले बैटिंग करती है तो इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप ट्राई कीजिएगा। पहले बैटिंग डिपार्टमेंट की बात करें दोस्तों अखलाक हैदर पूरे के पूरे चार ओवर करने वाले रिसेंटली हर मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं। लास्ट मैच के अंदर भी दो विकेट निकाले गए थे। एच अहमद खान नंबर तीन के ऊपर खेलेंगे। लास्ट मैच के अंदर फिफ्टी लगाई हुई है। उसके अलावा दोस्तों फर्स्ट मैच के अंदर भी इन्होंने फिफ्टी लगाई थी। अच्छी ऑप्शन यहाँ पे रहने वाला था तो टॉप ऑर्डर के तीनों प्लेयर्स यहाँ पर आ जगह आ गए हैं। और चौथे ऑप्शन की बात करें वो रहने वाले हैं अनुज ठाकुर दोस्तों ओपनिंग करने वाले हैं। सेकंड और फोर्थ लास्ट मैच के अंदर दो फिफ्टी इन्होंने लगाई हुई। लास्ट मैच के अंदर जरूर ये फ्लॉप रहे थे। चारुका रामेन दोस्तों नंबर पाँच के ऊपर खेलेंगे, साथ में आपको चार ओवर भी रिसेंटली कर रहे हैं। लास्ट मैच के अंदर भी विकेट इन्होंने निकाले थे, तो यहाँ पे इनको यहाँ पे पिक कर सकती है। ऑलराउंडर्स की बात करें दोस्तों मोहम्मद यासिर पूरी चार ओवर करेंगे। एम चरण को दोस्तों फिलहाल यहाँ पे मैंने पिक किया है। अगर दोस्तों ये एक आधा ओवर अगर इन्होंने डाल दिया तो आपको एक आधा विकेट ये निकाल के दे सकते हैं। सामने वीक स्क्वाड रहेगी, हो सकता है इनको ज़्यादा ओवर भी मिल सकते हैं। लास्ट मैच के अंदर एक दो ओवर कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों इस मैच के अंदर थोड़ा सा की फैक्टर ये बन सकते हैं। अगर दोस्तों इनकी जगह अगर दूसरे प्लेयर्स खेलते तो आप उनको भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात करें, मैंने एक बॉलर्स को यहाँ पे पिक किया हुआ है, मोहम्मद इस्माइल। दोस्तों ये विकेट टेकर बॉलर रहेंगे, हर मैच के अंदर विकेट निकाले हैं। बाकी दोस्तों इनके पास इतने अच्छे बॉलर नहीं रहे हैं। अगर दोस्तों यहाँ पे संतोष पिलाई खेलते तो आप इनको पिक कर सकते हैं, या फिर जो दोस्तों असद अली बुट यहाँ पे मोहम्मद असद अली राजा अगर खेलते तो आप इनको रख सकते हैं। बाकी दोस्तों इनके पास इतने अच्छे ऑप्शन यहाँ पे नहीं रहने वाली। बाकी यहाँ पे जो भी अपडेट रहेगा दोस्तों वो मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट करवा दूंगा। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए अगर देखें दोस्तों यहाँ पे अगर ई सी ई सी सी अगर पहले बैटिंग करती है दोस्तों तो आप यहाँ पे मोहम्मद यासिर, अनुज ठाकुर, एच अहमद खान इन तीनों को ट्राई कर सकते हैं दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, क्योंकि अगर पहले बैटिंग करते हैं दोस्तों तो इनके पास बॉलर नहीं है जो विकेट निकाल सकें, तो इनके चलने की पूरी पूरी चांसेस इस मैच के अंदर रहने वाले हैं। अगर दोस्तों तो डी सी एस स्टारलेट अगर पहले बैटिंग करते हैं तो आप यहाँ पे दोस्तों अखलाक हैदर को जरूर ट्राई कीजिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। चारुका रावेन को ट्राई कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप यहाँ पे मोहम्मद इस्माइल को आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। तीनों के तीनों अच्छी ऑप्शन रहेगी अगर डी सी एस स्टारलेट पहले बैटिंग करती है तो। दोस्तों ये मैच पूरा पूरा अगर आपको विन करना है तो इस मैच के अंदर दोस्तों आपको टॉस के ऊपर डिपेंड करना पड़ेगा। टॉस के हिसाब से ही अच्छी विनिंग आपकी हो सकती है। वैसे ही टीम बनाओगे तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे लॉस होने के चांसेस रह सकते हैं।